हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Trigonometric Ratio के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि Trigonometric Ratio होते क्या हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं वर्ड जो ट्रिग्नोमेट्री है वो कहाँ से ड्राइव किया गया है। जो ट्रिग्नोमेट्री है is drive from the Greek word, Greek word से ड्राइव किया गया है, जिसमें ट्रिग्नोमेट्री तीन वर्ड से मिलके बना है। फर्स्ट है ट्री, जिसका मीन्स होता है थ्री, गॉन जिसका मतलब होता है साइड, एंड मेट्रॉन जिसका मतलब होता है measure. In fact trigonometry is the study of relationship between the side and angles of a triangle. तो बेसिकली हम क्या कह सकते हैं, ट्रिग्नोमेट्री क्या है? Trigonometry is the study of relationship between sides and angles of triangle. ठीक है, तो ये हमें पता लग गया है। अब Trigonometric Ratio क्या होता है? Trigonometric ratio of an acute angle in a right angle triangle express the relationship between the angle and the length of its sides. ठीक है, तो अब पढ़ते हैं हम Trigonometric Ratio कौन-कौन से होते हैं हमारे पास। तो आइए देखते हैं। अब देखते हैं कि कौन-कौन से Trigonometric Ratio होते हैं। तो यहाँ पर हमें एक राइट एंगल ट्रायंगल दिया हुआ है, ट्रायंगल ए बी सी। ठीक है, तो अब हमारे पास जो Trigonometric Ratio होते हैं वो होता है फर्स्ट साइन थीटा। ठीक है, साइन थीटा हो गया। नेक्स्ट है हमारा कॉस थीटा और नेक्स्ट हमारा है टेन थीटा। ठीक है, तीन तो ये हो गए और तीन और होते हैं हमारे पास, वो हैं कॉसेक थीटा, सेक थीटा और कॉट थीटा। ठीक है, तो ये छः जो है हमारे Trigonometric Ratio होते हैं। अब ये कौन-कौन सी साइड के रेशो होते हैं वो देखते हैं। राइट एंगल ट्रायंगल हमारे पास है। ठीक है, अगर मैं थीटा ये वाला एंगल लेता हूँ, एंगल सी, ये अगर मैं थीटा लेता हूँ, ठीक है, थीटा जो है बेसिकली एंगल को ही रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो थीटा के सामने वाली जो साइड होगी, ये थीटा है, इसके सामने वाली साइड क्या है, ए बी, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर। ठीक है, ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये बेस हो जाएगा, और 90 डिग्री के सामने वाले जो लाइन होती है वो तो हमारी हाइपोटेनस होती है। ठीक है, तो अब जो साइन थीटा होता है वो कौन सी साइड का रेशो होता है वो देखते हैं।
साइन थीटा जो होता है वो होता है परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस, ठीक है। परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का जो रेशो होता है वो साइन थीटा होता है। इसी तरीके से जो कॉस थीटा होता है वो होता है बेस और हाइपोटेनस का, ठीक है। और जो टेन होता है वो होता है परपेंडिकुलर और बेस का, ठीक है। अब हमारे पास ये तीन रेशो हो गए हैं, अब तीन और रेशो बचे हुए हैं। अब कॉसेक थीटा, सेक थीटा और कॉट थीटा, ठीक है। अब बेसिकली होता क्या है, जो साइन थीटा है अगर मैं इसका रेसिप्रोकल करूं, ठीक है, वन अपॉन में साइन थीटा कर दूं तो हमारा कॉसेक थीटा होगा, तो ये हो जाएगा जस्ट इसका रिवर्स। ये साइन थीटा पी अपॉन में एच था तो कॉसेक थीटा हो जाएगा एच अपॉन में पी। और इसी तरीके से सेक थीटा जो होता है कॉस का होता है रेसिप्रोकल, तो ये हो जाएगा हमारा एच अपॉन में बी, हाइपोटेनस अपॉन में बेस, और टेन का होता है कॉट, तो ये हो जाएगा बी अपॉन में पी, ठीक है, बेस अपॉन में परपेंडिकुलर। तो हमें ये चीज़ भी याद रखनी है। तो हमें ये भी याद रखना है कि जो कॉसेक थीटा है वो क्या होता है, वन अपॉन में साइन थीटा, ठीक है। और जो सेक थीटा है वो होता है वन अपॉन में कॉस थीटा, और एक और है हमारे पास कॉट, जो कॉट थीटा है वो होता है वन अपॉन में टेन थीटा, ठीक है। तो ये थे हमारे Trigonometric रेशो। अब आगे देखते हैं, तो दोबारा देखते हैं कि कौन-कौन से हमारे पास Trigonometric रेशो हैं। तो हमें यहाँ पर ट्रायंगल ए बी सी दे रखा है जो कि 90 डिग्री बना रहा है एंगल बी पर, ठीक है, ये एंगल बी है। और हमें कौन से एंगल से जो Trigonometric रेशो निकालने हैं, एंगल ए से। तो ये जो एंगल ए है इसको हम थीटा ही बोल सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो है हमारे पास साइन ए, साइन ए, हम इसे साइन ए भी लिख सकते हैं और साइन थीटा भी लिख सकते हैं, दोनों ही सही है, ठीक है। अब साइन का फुल फॉर्म क्या होती है, साइन ऑफ एंगल ए, ठीक है। इसको हम इस तरीके से रीड करेंगे। कॉस ए को करते हैं कॉसाइन ऑफ एंगल ए, ठीक है। टेन ए को करेंगे हम tangent of angle A, cot A होता है हमारा कोटेंजेंट ऑफ एंगल ए, और सेक ए होता है हमारा सेकेंट ऑफ एंगल ए, और कॉसेक ए होता है कोसेकेंट ऑफ एंगल ए, ठीक है। तो ये हमारे छह Trigonometric रेशो है। साइन ए जो है, अभी हमने पढ़ा है कि साइन किसका रेशो होता है, परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का। तो यहाँ पर परपेंडिकुलर क्या है, ये बेस है, ये परपेंडिकुलर है और ये हाइपोटेनस है। तो बी और सी लाइन जो है हमारी परपेंडिकुलर है, और ए सी हाइपोटेनस है, तो ये हमारा साइन ए आ जाएगा। इसी तरीके से कॉस ए होता है बेस अपॉन में हाइपोटेनस, बेस अपॉन में हाइपोटेनस, तो हमारा ए बी अपॉन में ए सी आ जाएगा। ए बी हमारा बेस है और हाइपोटेनस ए सी है, ठीक है। तो टेंजेंट टेन, टेन ए जो है परपेंडिकुलर और बेस का रेशो होता है, तो बी सी। और ये जो कॉट ए है, कॉट ए है वो किसका रेसिप्रोकल होता है, टेन का होता है, ठीक है। तो टेन हमारा बी सी अपॉन में ए बी था, तो ये हो जाएगा ए बी अपॉन में बी सी। और जो सेक ए है ये किसका रेसिप्रोकल होता है, कॉस का, ठीक है। कॉस हमारा क्या था, बी ए बी अपॉन में ए सी, तो ये क्या हो जाएगा, ए सी अपॉन में ए बी। और कॉसेक किसका रेसिप्रोकल होता है, साइन का होता है, ठीक है। तो हमारे पास जो साइन था बी सी अपॉन में ए सी था, तो ये हो जाएगा ए सी अपॉन में बी सी। तो ये थे हमारे कुछ Trigonometric रेशो, ठीक है। तो हमें याद रखना है कि कौन-कौन से हमारे पास Trigonometric रेशो है। साइन जो परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस होता है, कोसाइन बेस अपॉन में हाइपोटेनस होता है, सीकेंट हाइपोटेनस अपॉन में बेस होता है, कोसेक हाइपोटेनस अपॉन में परपेंडिकुलर, कोटेंजेंट जिसे हम कॉट बोलते हैं वो बेस अपॉन में परपेंडिकुलर, और टेंजेंट परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। तो ये हमारे छह Trigonometric रेशो है। अब इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन करेंगे। तो सबसे पहले एक एग्जांपल देखते हैं। एग्जांपल है गिवन टेन ए फोर अपॉन में three, find the other trigonometric ratio of the angle. हमें टेन ए दे रखा है फोर अपॉन में थ्री, बाकी हमें Trigonometric रेशो फाइंड करने हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं, इसको कैसे सॉल्व करना है। तो इस क्वेश्चन में हमें टेन ए दे रखा है फोर अपॉन में थ्री, ठीक है। तो टेन ए जो है वो फोर अपॉन में थ्री दे रखा है और बाकी Trigonometric रेशो हमें फाइंड करने हैं। तो हमने यहाँ पर एक राइट एंगल ट्राइंगल ड्रॉ कर दिया ए बी सी, ठीक है। अब जो एंगल है वो क्या दे रखा है, ए, ये हमारा एंगल ए है, तो इससे निकालना है। तो हमें पता है जो टेन होता है वो किसका रेशो होता है, वो होता है हमारा परपेंडिकुलर और बेस का रेशो, ठीक है। तो परपेंडिकुलर हमारे पास यहाँ पर क्या है, एंगल अगर ये है तो परपेंडिकुलर ये हो जाएगा, ठीक है, और बेस ए बी है और हाइपोटेनस ए सी है, ठीक है। तो मतलब कि ये जो है बी सी अपॉन में ए बी का रेशो दे रखा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, लेट कर लेते हैं, जो बी सी है वो हो जाएगा फोर के और जो ए बी है वो हो जाएगा हमारा थ्री के, ठीक है। तो अब मैं अगर इसमें पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करूं तो हमारा होता है A C square equal to A B square plus B C square, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा क्या, A C square equal to base क्या दे रखा है हमारे पास थ्री के, तो three K square plus perpendicular four K square. तो हमारे पास जो ए सी स्क्वायर है वो क्या आ जाएगा, nine K square plus sixteen K square.
इनको ऐड करा था ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर हो गया। तो इससे हमारा जो ए सी होगा वो क्या आएगा, फाइव के आ गया। तो हाइपोटेनस हमारा फाइव के हो गया, ठीक है। परपेंडिकुलर हमारे पास क्या था, परपेंडिकुलर था फोर के और बेस था थ्री के। अब हमें सारे के सारे अदर Trigonometric रेशो फाइंड करने हैं। तो टेन हमें दे रखा है, तो साइन जो होता है, साइन ए वो क्या होता है, परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का रेशो होता है। तो परपेंडिकुलर हमारे पास बी सी है और हाइपोटेनस ए सी है। तो बी सी हमारे पास फोर के हो गया और ए सी फाइव के, तो के से के कैंसिल, तो फोर अपॉन फाइव आ गया हमारा साइन ए। इसी तरीके से कॉस ए अगर मैं निकालूं तो वो होता है बेस और हाइपोटेनस का रेशो, तो बेस हमारा है ए बी, हाइपोटेनस है ए सी, तो थ्री के अपॉन में फाइव के, के कैंसिल, तो थ्री अपॉन में फाइव आ गया कॉस, ठीक है। अब हमारे पास जो साइन ए है फोर अपॉन में फाइव है, तो कॉसेक हमारे पास क्या हो जाएगा, कॉसेक ए हो जाएगा, साइन का, साइन उसका रेसिप्रोकल होता है, तो फोर अपॉन फाइव तो ही हो जाएगा फाइव अपॉन में फोर, ठीक है। और इसी तरीके सेक जो होता है वो किसका रेसिप्रोकल होता है, सेक जो होता है वो होता है हमारा कॉस का, तो ये हो जाएगा फाइव अपॉन में थ्री। और कॉट जो है वो टेन का होता है, तो टेन हमारा क्या था फोर अपॉन में थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन में फाइव। तो इस तरीके से हम सारे के सारे Trigonometric रेशो निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से हम इस एग्जाम्पल को सॉल्व करेंगे। अब देखते हैं हमें कौन-कौन से क्वेश्चन दे रखे हैं। हमें यहाँ पर चार क्वेश्चन दे रखे हैं, अब उसको सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमें दिया हुआ है कि एक ट्राइंगल है A B C, right angle triangle है और बी पर 90 डिग्री बन रहा है, ठीक है, बी पे 90 डिग्री बन रहा है। तो यहाँ पर मैं एक राइट एंगल ट्राइंगल ड्रॉ कर लेता हूँ, triangle A B C, B 90 degree है और इसमें ये बोला गया है कि 15 कॉट ए इक्वल टू 8 के इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ लिख देते हैं 15 कॉट ए इक्वल टू 8। तो अगर मैं कॉट ए निकालूं तो ये 15 इधर आके डिवाइड में आ जाएगा, तो कॉट ए जो है वो क्या हो जाएगा 8 अपॉन में 15, ठीक है। तो कॉट ए का रेशियो हमें पता लग गया 8 अपॉन में 15 है। अब हमारे पास जो है फाइंड करने के लिए साइन ए निकालना है और सेक ए निकालना है। तो हमें पता है कि जो कॉट ए है वो किसका रेशो होता है, वो होता है बेस और परपेंडिकुलर का, बेस का और परपेंडिकुलर का रेशो होता है, ठीक है। बेस क्या है यहाँ पर, ए बी है और परपेंडिकुलर क्या है, बी सी है, ठीक है। तो हम लेट कर लेते हैं कि जो ए बी है वो हमारे पास एट के हो जाएगी और बी सी है वो फिफ्टीन के हो जाएगी। तो यहाँ लिख देते हैं ए बी हमारे पास एट के है, बी सी फिफ्टीन के है। तो पाइथागोरस थ्योरम से मैं ये हाइपोटेनस निकाल सकता हूँ ए सी, ठीक है। तो पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे तो ए सी स्क्वायर होता है A B square plus B C square. तो ए बी हमारे पास एट के हो गया, बी सी हमारे पास फिफ्टीन के हो गया, ठीक है। एट का स्क्वायर क्या होता है, एट स्क्वायर होता है हमारे पास सिक्सटी फोर के स्क्वायर, फिफ्टीन का two hundred twenty five के स्क्वायर। अब इन दोनों को अगर मैं ऐड करूं तो कितना आ जाएगा, फाइव और फोर नाइन, एट थ्री सिक्स और टू एट और ये टू और के स्क्वायर टू एट्टी नाइन हो गया है, ठीक है। तो हमारे पास जो ए सी स्क्वायर है वो टू एट्टी नाइन के स्क्वायर है। तो इससे हमारा ए सी क्या आ जाएगा, ए सी आ जाएगा टू एट्टी नाइन किसका स्क्वायर रूट होता है, सत्रह का। तो सेवनटीन के जो है वो हमारा ए सी हो गया, मतलब कि हाइपोटेनस हो गया सेवनटीन के, ठीक है, सेवनटीन के हो गया। अब हमें निकालना क्या था, साइन ए। तो अब साइन ए निकाल लेते हैं, थीटा हमारा तो ए ही है, तो साइन ए जो होता है वो होता है परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का रेशो। तो बी सी अपॉन में ए सी हो गया, तो ये फिफ्टीन के अपॉन में सेवनटीन के, के से के कैंसिल, तो फिफ्टीन अपॉन में सेवनटीन। अगला था हमारा सेक ए, ठीक है। सेक ए जो है वो किसका रेशो होता है, सेक ए होता है हमारे पास हाइपोटेनस और बेस का रेशो, ठीक है। हाइपोटेनस ए सी है और बेस ए बी है, ठीक है। तो ये हो जाएगा सेवनटीन के अपॉन में एट के, तो के से के कैंसिल हो गया, तो सेवनटीन अपॉन में एट। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमें बोला है कि ए बी सी एक ट्राइंगल है जो बी पर 90 डिग्री एंगल बना रहा है, ठीक है। तो ये भी एक राइट एंगल ट्राइंगल होगा, यहाँ हम राइट एंगल ट्राइंगल ड्रॉ कर लेते हैं एक। तो ए बी सी एक राइट एंगल ट्राइंगल है, ठीक है। और सेक थीटा दे रखा है तेरह बट्टे बारह, तो जो सेक थीटा है वो दे रखा है तेरह बट्टे में बारह। तो यहाँ पर एंगल जो है हमें नहीं पता कि ए है कि सी है, तो आप कोई भी ले सकते हो। तो मैं यहाँ पर ए ले लेता हूँ, ये हमारा थीटा हो जाएगा, ठीक है। और सेक थीटा जो है वो किसका रेशो होता है, वो होता है हाइपोटेनस ए सी अपॉन में बेस ए बी, ठीक है। तो ए सी अपॉन में ए बी का रेशो हो जाएगा हाइपोटेनस और बेस का। तो हम लेट कर लेते हैं कि जो ए सी है वो थर्टीन के हो जाएगा और ए बी है वो ट्वेल्व के हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास ट्वेल्व के आ गया बेस, हाइपोटेनस थर्टीन के हो गया। तो परपेंडिकुलर निकाल लेते हैं पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करके। तो जो ये बी सी है, B C square equal to आएगा A C square minus A B square. तो थर्टीन के का square minus twelve K square, तो थर्टीन का होता है वन सिक्सटी नाइन के स्क्वायर, बारह का होता है एक सौ चवालीस के स्क्वायर। तो दोनों को किया तो हमारे पास बी सी स्क्वायर कितना आ जाएगा, पच्चीस के स्क्वायर, और बी सी कितना हो जाएगा, बी सी हो जाएगा फाइव के। तो परपेंडिकुलर हमारे पास आ गया फाइव के, ठीक है। तो हमारे पास अब ट्राइंगल की तीनों साइड पता लग गई है। अब कैलकुलेट करना था हमें अदर Trigonometric रेशो, तो सारे के सारे Trigonometric रेशो निकाल सकते हैं हम। तो हमें पता है साइन थीटा किसका रेशो होता है, परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का, तो फाइव के अपॉन में थर्टीन के, के से के कैंसिल, तो फाइव अपॉन में थर्टीन हो गया, ठीक है। कॉस थीटा, कॉस थीटा किसका रेशो होता है, बेस और हाइपोटेनस का, तो ट्वेल्व के अपॉन में थर्टीन के, के से के कैंसिल, तो ट्वेल्व अपॉन में थर्टीन, ठीक है। इसके बाद हमारे पास है टेन, टेन थीटा वो होता है किसका रेशो, परपेंडिकुलर और बेस का, तो फाइव के अपॉन में ट्वेल्व के, तो ये हो जाएगा फाइव अपॉन में ट्वेल्व, ठीक है। अब जो कोसेक है वो साइन उसका रेसिप्रोकल होता है, ठीक है, साइन का, तो हमारे पास जो कोसेक है वो क्या हो जाएगा, कोसेक थीटा हो जाएगा थर्टीन अपॉन में फाइव। सेक तो हमें दिया ही हुआ था। कॉट क्या हो जाएगा, कॉट टेन का होता है, तो टेन हमारे पास फाइव बाई ट्वेल्व था, ये हो जाएगा ट्वेल्व बाय फाइव, ठीक है, ट्वेल्व बाय फाइव हो गया, ट्वेल्व के upon five, twelve by five. तो इस तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे पास एक ट्राइंगल दे रखा है ए बी सी, जो बी पर नाइन्टी डिग्री है, ठीक है। तो यहाँ पर एक राइट एंगल ट्राइंगल ड्रॉ कर लेते हैं, जो कि ए बी और सी, बी नाइन्टी डिग्री हो गया। अब हमें क्या गिवन है, साइन ए दे रखा है, साइन ए जो है वो दे रखा है तीन बटे चार, ठीक है। और हमें शो क्या करना है, हमें शो करना है कि कॉस ए जो है plus sine C, cos A plus sine C जो है वो किसकी इक्वल आ रहा है, रूट सेवन अपॉन में टू के, ठीक।
तो इसको शो करने के लिए सबसे पहले हमें कॉस ए और साइन सी निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो साइन ए हमें दे रखा है थ्री अपॉन में फोर, तो साइन किसका रेशो होता है, साइन होता है परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का, मतलब कि बी सी अपॉन में ए सी का, ठीक है। तो थ्री बाय फोर दे रखा है हमें, तो हम वही पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे। तो बी सी ले लेते हैं हम थ्री के, ए सी ले लिया फोर के, ठीक है। तो हमारे पास जो है क्या फाइंड करना है हमें, ए बी फाइंड करना है बेस। तो पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे, A B square equal to A C square minus B C square. तो ये हो जाएगा four K square, four K square minus three K square. तो फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन के स्क्वायर हो गया, माइनस थ्री का होता है नाइन के स्क्वायर, तो ये हो जाएगा हमारा सेवन के स्क्वायर। तो ए बी क्या आ जाएगा रूट सेवन के, तो ए बी हमारे पास रूट सेवन के हो गया, और ये कितना दे रखा है रूट सेवन, ये कितना दे रखा था, ये दे रखा है थ्री के, ये थ्री के है, और ए सी हमारे पास फोर के है, ठीक है। हमें जो शो करना है वो है cos A plus sine C equal to root seven upon में टू। तो सबसे पहले मैं कॉस ए निकालूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर कॉस ए निकाल देते हैं। कॉस ए जो है एंगल हमारे पास ए ही है, तो कॉस जो होता है बेस और हाइपोटेनस का रेशो होता है, तो ये हो जाएगा रूट सेवन अपॉन में फोर। इसी तरीके से अब देखना है हमें साइन सी निकालना है, साइन सी। अब देखो अभी जो एंगल था हमारे पास ए था, अब एंगल क्या हो गया है सी हो गया है, पहले ये था अब ये हो गया है, ठीक है। तो हमें ये चीज़ याद रखनी है, जब एंगल शिफ्ट होता है तो हमारा बेस और परपेंडिकुलर भी चेंज हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर एंगल हमारा ए था तो परपेंडिकुलर बी सी था, ठीक है, और बेस ए बी था, लेकिन अब जो एंगल है वो सी हो गया है तो परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा ए बी हो जाएगा और बेस बी सी हो जाएगा, हाइपोटेनस तो वही रहेगा। तो साइन किसका रेशो होता है परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का, तो परपेंडिकुलर यहाँ पर क्या हो जाएगा ए बी और हाइपोटेनस ए सी, ठीक है। ये चीज़ याद रखनी है, एंगल शिफ्ट होता है तो बेस और परपेंडिकुलर भी चेंज हो जाते हैं। तो ये हो जाएगा हमारे पास रूट सेवन के अपॉन में फोर के। तो साइन सी क्या हो जाएगा हमारे पास, साइन सी हो गया है रूट सेवन अपॉन में फोर, ठीक है। अब हमें शो क्या करना था, तो हमें यहाँ पर क्या शो करना था, cos A plus sine C जो है वो रूट सेवन अपॉन टू के इक्वल आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो हमारे पास कॉस ए की वैल्यू पता लग गई है, cos A plus sine C. Cos A क्या है हमारे पास रूट सेवन अपॉन फोर हो गया, साइन सी भी रूट सेवन अपॉन में फोर हो गया, तो दोनों का अगर एलसीएम लूँ तो फोर ही आएगा, और रूट सेवन plus root seven, तो टू रूट सेवन अपॉन में फोर कैंसिल किया तो क्या बचा, रूट सेवन अपॉन में two equal to R H S, मतलब कि राइट हैंड साइड की इक्वल आ रहा है, तो ये हमारा शो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में हमें एक ट्राइंगल दे रखा है पी क्यू आर, ठीक है, जिसमें पी क्यू जो है ट्वेल्व सेंटीमीटर है और पी आर जो है वो थर्टीन सेंटीमीटर है, ठीक है। हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है tan P minus cot R. हमें फाइंड क्या करना है, tan P minus cot R, ठीक है, ये फाइंड करना है। अब हमें हमारे पास जो ट्राइंगल दे रखा है उसमें पी क्यू जो है बारह सेंटीमीटर है, पी आर कितना है तेरह सेंटीमीटर है और एंगल क्यू जो है वो नाइन्टी डिग्री बना रहा है, ठीक है। तो ट्राइंगल तो हमें दिया हुआ है और दो साइड दे रखी है, तो तीसरी साइड हम पाइथागोरस थ्योरम से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो क्यू आर जो है वो कैसे निकल जाएगा, Q R square equal to हो जाएगा हाइपोटेनस का स्क्वायर माइनस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा तेरह का स्क्वायर माइनस बारह का स्क्वायर, तेरह का कितना होता है वन सिक्सटी नाइन, बारह का एक सौ चवालीस, तो क्यू आर स्क्वायर जो हो गया कितना हो गया पच्चीस हो गया। तो क्यू आर जो आएगा हमारा आएगा फाइव, तो फाइव सेंटीमीटर आ गया क्यू आर, ठीक है। तो तीनों साइड पता लग गई है। अब हमें देखो ये चीज़ याद रखनी है, यहाँ पर एंगल जो है चेंज हो रहे हैं, जैसा अभी हमने पिछले क्वेश्चन में करा है। सबसे पहले हम निकाल देते हैं टेन पी, टेन पी निकालना है। यहाँ पर मैं ट्रायंगल ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। ये जैसे कि मैंने ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया है, ये क्यू है, ठीक है, और ये पी है और ये आर है। ये फाइव सेंटीमीटर है, ये बारह सेंटीमीटर है और ये तेरह सेंटीमीटर है। अब यहाँ पर एंगल जो है वो पी है, एंगल हमारे पास ये वाला है, ठीक है। अभी हमने बताया था कि जो एंगल है उसके सामने वाली साइड है वो परपेंडिकुलर होती है हमेशा, ठीक है। तो ये परपेंडिकुलर लेंगे, ये बेस रहेगा और जो हाई हाईएस्ट साइड होती है, लॉन्गेस्ट साइड होती है, वो हमारी हाइपोटेनस ही रहती है जो 90 डिग्री के सामने वाली होती है। तो ये तो कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो टेन जो होता है वो क्या होता है, परपेंडिकुलर और बेस का रेशो। तो परपेंडिकुलर यहाँ पर आर क्यू हो जाएगा और बेस हमारा पी क्यू हो जाएगा। तो फाइव अपॉन में ट्वेल्व जो है वो टेन पी आ जाएगा। अब इसी तरीके से हम कॉट आर निकालेंगे, ठीक है। अब आर के लिए हमारे पास जो है एंगल चेंज हो गया है, ठीक है। तो अब ये अगर एंगल है हमारा आर, तो बेस और परपेंडिकुलर भी चेंज हो जाएंगे। ये जो परपेंडिकुलर था वो बेस हो जाएगा और जो बेस था वो परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक है। तो कॉट क्या होता है, कॉट होता है बेस अपॉन में हाइपोटेनस, तो ये क्या हो जाएगा हमारा फाइव अपॉन में ट्वेल्व, ठीक है, फाइव अपॉन में ट्वेल्व। ये था हमारा आर क्यू अपॉन में पी क्यू, ठीक है। हमें फाइंड क्या करना है, दोनों का डिफरेंस फाइंड करना है। तो tan P minus cot R find करना है। तो ये तो फाइव अपॉन में ट्वेल्व था और ये भी फाइव अपॉन में ट्वेल्व था, तो दोनों को सब्ट्रैक्ट किया तो आंसर क्या आ गया, ज़ीरो। तो इसका जो आंसर होगा वो हो गया ज़ीरो। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे।